एज को हम जैसा, के तौर पर, के नाते के सेंस में उपयोग करेंगे और इसके उपयोग को सीखेंगे। दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों से पहले ही बता रखा है कि चीज़ों को रट्टा मारने से अच्छा है आप समझने की कोशिश करें, क्योंकि समझने से ही चीज़ें क्लियर होती हैं। ये बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है, इसलिए हम इसे एग्जाम्पल्स के थ्रू समझ लेते हैं। जैसा आप कहें, एज you से। जैसी आपकी मर्जी, एज you wish. जैसा आपने कहा मैंने किया, I did as you said. So आपने देखा कि हम एज को जैसा के सेंस में कैसे यूज करते हैं। अब चलिए हम कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं के नाते या के तौर पर। मैं यहाँ मैनेजर के तौर पर काम कर रहा हूँ। I am working as manager here. यहाँ पे के तौर पर का यूज किया गया है। अगर हम के नाते की बात करें, जैसे आप यहाँ पे एक सेंटेंस देख सकते हैं, एक अध्यापक होने के नाते यह मेरा फ़र्ज है। As a teacher it's my duty. So दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि ये आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अगर अभी भी आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। सो दोस्तों, इस वीडियो से अगर आपने कुछ भी सीखा तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।